Hello friend, welcome our channel. आज कर रहे हैं Standing Line. ये 3 साल या 3 साल से नीचे के बच्चे लोग का है। ये Nursery में आप एडमिशन कराने जा रहे हैं ना बच्चों को। इससे पहले वाला वीडियो हम देखे थे, कलर करने सिखाए थे, फिर पेंसिल कैसे पकड़ा जाता है वो सिखाए थे। आज हम लोग करेंगे Standing Line. आप भी मेरे साथ कीजिए। देखिए फर्स्ट में आप बच्चों को क्या कीजिए, डॉट डॉट पूरा दीजिए, फिर उसमें बोलिए लिखने के लिए। चलिए हम भी लिखते हैं, आप भी लिखिए मेरे साथ। ये अगर बच्चे नहीं लिख रहे हैं तो आप उसके हाथ पकड़ के भी लिखा सकते हैं शुरू में। चलिए लिखते हैं, आप भी लिखिए। ये क्या है, Standing Line.
Standing line.
First में आप बच्चों को डॉट डॉट करके दीजिए, बच्चा इधर उधर करके लिखेगा, फिर वो अगर लिखने जान जाएगा तो फिर दो डॉट दीजिए। देखिए दो डॉट है ना, टू डॉट। अगर बच्चा टू डॉट भी लिख लेता है तो फिर सिंगल डॉट दीजिए। देखिए सिंगल डॉट भी है, इसमें खाली अपने से लिखना है। देखिए ये हो गया। फर्स्ट में क्या था, Standing Line. आप भी किए ना मेरे साथ।
Standing line.
फिर इसके बाद है Sleeping Line.
Sleeping line.
इसमें क्या है, देखिए Sleeping Line है। इसमें भी फर्स्ट में हम लोग पूरा डॉट डॉट दिए हैं, फिर सेकंड में टू डॉट है, फिर सिंगल डॉट है। यही ट्रिक आप बच्चों को दे सकते हैं। ये कौन सा कॉपी में है, मैथ्स की कॉपी में है। हम लोग तीनों कॉपी में दिखाएंगे बच्चों को आप कैसे करवा दे सकते हैं। ये देखिए टू डॉट है, है ना। ये क्या है, Sleeping Line.
Two.
इससे पहले हम लोग क्या किए, Standing Line किए।
Sleeping line. Standing, standing line.
ये हो गया Sleeping Line, टू डॉट वाला कंप्लीट। ये सिंगल डॉट है, Sleeping Line. देखिए बच्चों को आप बताते जाइएगा, वो खुद करते जाएंगे। ये कंप्लीट हो गया Sleeping Line. चलिए इससे, इसके बाद भी करते हैं। देखिए नेक्स्ट करते हैं Slanting Line left to right. ये आपके देखिए लेफ्ट हैंड में है तो क्या हो जाएगा, लेफ्ट तरफ से नीचे जाएगा तो क्या होगा, left to right. और ऊपर की तरफ से जाएगा, ये right की तरफ से right to left होगा। चलिए आप भी मेरे साथ कीजिए, ये भी आप बच्चों को करा सकते हैं। ये बहुत हेल्प करता है, अ, काउंटिंग लिखने में। 1 से लेके 10 तक काउंटिंग भी आपको दिखाएंगे कि कैसे लिखना है। देखिए Slanting Line, ये बच्चा शुरू शुरू इधर उधर करके लिखेगा, फिर धीरे धीरे वो उसका हैबिट हो जाएगा। उसके बाद उसको टू डॉट दीजिएगा। पहले दीजिएगा ढेर सारा डॉट है, देखिए है, आप 4-5 डॉट करके दीजिएगा, फिर टू डॉट दीजिएगा। टू डॉट में बच्चा अब अगर ये पूरा डॉट वाला लिख लेता है तो टू डॉट में भी वो लिख लेगा। देखिए ये क्या है, Slanting Line left to right.
Light.
है ना Slanting Line. देखिए आप भी किए ना मेरे साथ, आप भी मेरे साथ बोल बोल के कीजिए। ये एक डॉट है, देखिए एक डॉट में भी लिखते हैं, बच्चा धीरे धीरे ही सीखेगा। अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो मेरे channel को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, नोटिफिकेशन का भी बटन दबाइएगा, जिससे नेक्स्ट वीडियो जब भी आएगा सो नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। चलिए नेक्स्ट में क्या है, slanting line right to left.
Left left
आपका right हैंड से नीचे जा रहा है तो क्या हो गया, right to left. चलिए आप भी मेरे साथ कीजिए, ऊपर से नीचे करना है, हाँ right to left है ना। इससे पहले हम लोग क्या किए, left to right किए थे। चलिए देखिए पूरा डॉट वाला कंप्लीट हो गया। अब टू डॉट वाला कंप्लीट करते हैं। आप बच्चों को ये डॉट वाला तरीका जरूर दीजिएगा, वो आराम से कर लेंगे। अब ये सिंगल डॉट है, इसमें भी हम लोग करते हैं। अगर टू डॉट वाला बच्चा कर ले रहा है तो वो सिंगल डॉट वाला भी आराम से कर लेगा। देखिए ये हो गया। अब इसके बाद क्या है, कर्व है लेफ्ट, ये इसको क्या बोलेंगे English में, सी।
C
चलिए इसमें भी लिखते हैं हम लोग, आप भी लिखिए मेरे साथ। देखिए इसमें शुरू में हम लोग क्या किए हैं, पूरा डॉट डॉट दिए हैं। चलिए देखिए सी हो गया। ऐसे आप बच्चों को दीजिए, वो लिख लेंगे। ये इसका वीडियो हम पहले भी डाले हैं, उसका link आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उससे भी आप देख सकते हैं। देखिए ये पूरा डॉट वाला सी हो गया। अब क्या है, थ्री डॉट दिए हैं। देखिए थ्री डॉट देने से ना बच्चा आराम से उसमें मिला करके लिख सकता है। टू डॉट दीजिएगा तो वो बच्चा नहीं सकेगा लिखने। ये क्या है, curve left.
C curve left
देखिए हो गया। अब है सिंगल डॉट है, इसमें अगर बच्चा ऊपर लिख लिया है तो नीचे भी आराम से वो लिख सकता है। थोड़ा पेशेंस रखिएगा, बच्चा आराम से ही लिखने दीजिएगा, हड़बड़ नहीं कीजिएगा कि हमको अभी पूरा लिख के तुरंत दिखाओ। चलिए नेक्स्ट वीडियो दिखाते हैं, नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में देखिए कर्व है right, ये उल्टा सी है।
right
चलिए आप भी मेरे साथ कीजिए।
right
फिर देखिए शुरू में पूरा डॉट डॉट है, अब उसके बाद थ्री डॉट है, फिर सिंगल डॉट है। आप भी बच्चों को यही दीजिएगा और डॉट डॉट में ही लिखने बोलिएगा।
बिंदु बिंदु में ही लिखना है। अब बच्चा अगर नहीं लिखने सक रहा है शुरू में तो आप उसका हाथ भी पकड़ के लिखवा सकते हैं। फिर देखिए ये थ्री डॉट है, बिंदु में मिलाना है। हाँ देखिए हो गया ना, उल्टा सी, यह था क्या, कर्व right. फिर है सिंगल डॉट है, हाँ ये देखिए है ना कर्व right वाला लिख रहे हैं। आप भी मेरे साथ लिखिए बोल बोल के। ये क्या है, कर्व right हो गया, उल्टा सी भी बोलते हैं इसको। चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट क्या है, कर्व अपवर्ड। इसको क्या बोलेंगे English में, यू.
U.
चलिए देखिए फर्स्ट में हम लोग क्या किए हैं, पूरा डॉट डॉट दिए हैं, फिर थ्री डॉट दिए हैं, फिर सिंगल डॉट दिए हैं। ये क्या है, कर्व अपवर्ड। क्या है, कर्व अपवर्ड। देखिए कंप्लीट हो गया। अब थ्री डॉट वाला भी करते हैं, पूरा बिंदु तक मिलाना है नीचे। अभी मेरे साथ कर रहे हैं ना, अभी कीजिए। देखिए बच्चा ऊपर नीचे लिखेगा, इधर उधर लिखेगा, कोई दिक्कत नहीं है, धीरे धीरे वो प्रैक्टिस करते करते हो जाएगा। मेरे साथ साथ कीजिए। ये क्या है, कर्व अपवर्ड, कर्व अपवर्ड बोल बोल के लिखिए।
Curve upward.
English में क्या बोलेंगे इसको, यू.
U.
चलिए नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट में क्या है, कर्व downward.
Curve downward.
आप भी मेरे साथ लिख रहे हैं ना, आप भी बोल बोल के लिखिए मेरे साथ। क्या है ये, कर्व downward.
Curve downward. Curve downward.
चलिए इसमें देखिए थ्री डॉट है, इसके ऊपर भी कितने ढेर सारा डॉट दे दिए थे क्योंकि बच्चा शुरू शुरू लिखने नहीं सकता है। अब फिर धीरे धीरे सीख लेगा तो वो थ्री डॉट कीजिएगा, फिर सिंगल डॉट कीजिएगा। देखिए हो गया ना। अगर मेरा वीडियो अच्छा लग रहा हो तो लाइक शेयर कर दीजिएगा, कमेंट करके बताइए कि आज का वीडियो आपको कैसा लगा। लास्ट क्या है, फ-, ए, सिंगल डॉट है।
ये हो गया कर्व downward. इसके बाद वीडियो में हम दिखाएंगे कि वन से लेके टेन तक काउंटिंग कैसे बच्चों को लिखने सिखा सकते हैं। Bye, thank you.